जय हिंद सभी को। SSC GD 2021 वाले जितने भी कैंडिडेट हैं, जिनका जिनका एप्लीकेशन form Reject हुआ है, सबके लिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा और समझने का प्रयास कीजिएगा। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि SSC Prayagraj के द्वारा क्या कहा गया कि किनका किनका फॉर्म जो है फिर से एक्सेप्ट किया जाएगा और कैसे किया जाएगा, उनके लिए उन्होंने क्या प्रक्रिया बताया है वो आपको दिखाएंगे। और, और भी कुछ विशेष बात बताएंगे कि जो जो एप्लीकेशन में क्या क्या गलती था, मतलब अब उनका एक्सेप्ट होगा ही नहीं, ऐसा ये समझ लीजिए। क्योंकि यूट्यूब पर अब बहुत सारे चुतिया भरे पड़े हैं, कुछ जानकारी नहीं है, मुंह उठा के चले आते हैं वीडियो बनाने। ठीक है, तो थोड़ा सा समय निकाले हैं आप लोग के लिए, थोड़ा सा ध्यान से देखिए हम क्या दिखाने का आपको प्रयास कर रहे हैं। देखिए अभी आप जितने भी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सब रिप्लाई आया है एसएससी का, जो जैसे कि कल, कल जैसे कि आया था आप लोग का स्टेटस चेक करने के लिए, तो हम जो जो स्टूडेंट को पहले बताए थे उन्होंने आवेदन किया, मतलब आवेदन नहीं उसको ईमेल बोला जाए, ईमेल किया तो उनका रिप्लाई आ चुका है। और एसएससी के ऑफिस में, मतलब प्रयागराज का हम बात कर रहे हैं, इलाहाबाद का, जो स्टूडेंट वहाँ गए उन्होंने देखा कि वहाँ पर जो है उनके दीवारों पर ये चिपकाया गया था, इसमें डायरेक्ट क्लियर लिखा गया है। और आपको हम कुछ विशेष चीज़ भी दिखाना चाहते हैं, बहुत सब रिप्लाई आया है, अभी आपको सबका हम दिखाना चाहते हैं कि एसएससी बोलना क्या चाहती है, आप लोग का फॉर्म एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी, या किसका फॉर्म एक्सेप्ट करेगी आखिर, और प्रोसेस क्या है, वो समझने का प्रयास कीजिए। तो देखिए सबसे पहले दीवारों में जो लिखा है उसको पहले पढ़ने और समझने का प्रयास कीजिए। थोड़ा सा बोरिंग लगेगा लेकिन आप लोग के लिए फ़ायदेमंद है, ऐसे समझिए। कर्मचारी चयन आयोग से संबंधित सिपाही भर्ती परीक्षा 2021 के उम्मीदवारों को सूचित किया जाता है कि परीक्षा के नोटिस के अनुसार उन उम्मीदवार, उन उम्मीदवारों का आवेदन पत्र अस्वीकार कर दिया गया है जिन्होंने आवेदन करते समय अपनी फोटो के नीचे तस्वीर लेने की तिथि वाली फोटो अपलोड नहीं की। मतलब जिसका फोटो में डेट नहीं है वो वाला, और इसके नीचे जो रहता है डेट कि आप डेट भरिए, वो अपलोड नहीं किया। ठीक है, ऐसे उम्मीदवारों को परीक्षा में बैठने की अनुमति से संबंधित कोई भी अनुरोध किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसका मतलब साफ साफ है, सुन लीजिए, ऐसा नहीं कि हम आपका मुंह पोंछ रहे हैं या आपको बोलेंगे भैया सब कुछ हो जाएगा, ऐसा, ऐसा बात नहीं है। जो है अब एसएससी का कहना यही है कि हम नहीं मानेंगे, तो आप कैसे मनवा लीजिएगा। डायरेक्ट आपको साफ करके एसएससी बोल रही है कि जो स्टूडेंट फोटो पर डेट वाला वाला सिस्टम से रिजेक्ट हुआ है, अगर आपका एप्लीकेशन रद्द किया है और रीजन उसका फोटो में डेट के बारे में लिखा है, तो एसएससी बोल रही है कि ऐसे स्टूडेंट का हम जो है एक्सेप्ट नहीं करेंगे। अब और आप देखिए पहले घटना क्या है, उसके बाद समझने का प्रयास कीजिए। ये आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए, ये एसएससी का प्रयागराज का ही है, जो अभी उत्तर प्रदेश और बिहार से जो जो स्टूडेंट आते हैं उनके लिए ये विशेष चीज़ है। पढ़ने का प्रयास कीजिए, हम आपको पढ़ के थोड़ा सा समझा रहे हैं दो मिनट, उसके बाद हम लोग विशेष चीज़ पर चर्चा करेंगे कि आगे क्या होने वाला है। सुन लीजिए पहले।
इतना लंबा तो नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ ऐसे शॉर्ट में समझिए कि कर्मचारी चयन आयोग मतलब आ, ऐसे उम्मीदवारों को बैठने परीक्षा में बैठने की अनुमति से संबंधित कोई भी मतलब किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा जिनका मतलब फ़ोटो यहाँ देख रहे हैं, अपनी फ़ोटो के नीचे तस्वीर लेने की तिथि वाली फ़ोटो अपलोड नहीं की है या तस्वीर लेने की तिथि निर्धारित तिथि के अनुसार नहीं है, अमान्य तिथि अंकित है। उसमें दिया गया था कि कितना मंथ पुराना फ़ोटो चाहिए और उसके बाद वाला आप लोग अगर उसमें डेट दिए हैं तो उसके बाद भी रिजेक्ट कर दिया गया है। उसके बाद मेन चीज़ जो लिखा गया यहाँ पर पढ़िए कि यहाँ पर है, ऐसे उम्मीदवार जिनके पत्र अधूरा है, आवेदन पत्र अधूरा है, अब उसका क्या उपाय है ये सुन लीजिए। जिसका आवेदन पत्र अधूरा है उसको भी रिजेक्ट कर दिया गया है, उसके लिए कोई उपाय नहीं है। लेकिन एसएससी यही बोली है, मेन बात जो एसएससी यहाँ पर लिखी है वो ये है कि उपरोक्त कारणों के अलावा यदि किसी अन्य कारण से उम्मीदवार का आवेदन निरस्त हुआ है तो उम्मीदवार को प्रतीत होता है कि उनका आवेदन परीक्षा विज्ञप्ति के अनुसार भरा गया है, तो उम्मीदवार आयोग को ईमेल के माध्यम से निम्नलिखित जानकारी के साथ सूचित कर सकते हैं। कहने का शुद्ध मतलब यही मीनिंग हुआ, देसी भाषा में समझिए, मेरे भाषा में, कि अगर आपका आवेदन रद्द हुआ है, एप्लीकेशन रिजेक्ट हुआ है और आपका फ़ोटो पर डेट सही था, मतलब आपका फ़ोटो डेट से संबंधित रीजन नहीं था और कोई अदर रीजन था, अदर रीजन में आपका आ सकता है जैसे कि मल्टीपल एप्लीकेशन आ सकता है, या आपने फ़ी जमा नहीं किया उसके रिगार्डिंग आ सकता है, या और भी कुछ ऐसा गलती और भी कुछ अदर रीजन, मतलब फ़ोटो पर डेट को छोड़ करके, फ़ोटो की तिथि को छोड़ करके अगर और कोई रीजन है जिसके कारण आपका आवेदन रद्द कर दिया गया है तो आप एसएससी को ईमेल भेज दें। जिस प्रकार से मॉर्निंग में वीडियो बनाए थे कि ईमेल किस प्रकार से भेजना है, उसमें सिर्फ आपको अपना डेट ऑफ बर्थ ऐड करना का डेट ऑफ बर्थ ऐड कर दीजिए और भेज दीजिए, ठीक है। वो वीडियो हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं कि ईमेल कैसे लिखना है, उसको देखकर उसमें डेट ऑफ बर्थ ऐड कर दीजिएगा और भेज देना है। क्या बोली है एसएससी समझिए, पंजीकरण संख्या मतलब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर उसमें डालना है, आपका नाम होगा, उसमें आपका जन्मतिथि होगा और उम्मीदवारों द्वारा चुने गए पहले परीक्षा शहर का नाम। आपने जो अपना एग्जाम सिटी चुना था, फर्स्ट तीन तो रहता है ना एग्जाम सिटी चुनने का ऑप्शन, तो फर्स्ट वाला जो आपने एग्जाम सिटी चुना था उसका नाम यहाँ पर देना है और आवेदन अस्वीकार होने का कारण, मतलब आपका जो रिजेक्शन दिया है, जिस कारण से आपको रिजेक्ट किया है, वो रीजन वहाँ पर डाल देना है। इसके बारे में हम ईमेल कैसे भेजा जाता है वो हम बता चुके हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होता है, सुनिए, हम इतना जो बकर बकर कर रहे हैं, बात यहीं पर ख़त्म नहीं होता है। क्लियर रूप से हम यही बोलना चाहते हैं। देखिए एसएससी के <clears throat> ट्विटर पर भी चलाया गया कैंपेन, हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं लगातार। देखिए अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट के कारण हम भी काफ़ी परेशान हैं, लगातार स्टूडेंट से बातचीत करते रहना, समय नहीं रहने के कारण भी आप लोग से लगातार कांटेक्ट में रहना। SSC GD all sorry एक टेलीग्राम ग्रुप है all India SSC GD group के नाम से, उसमें आप लोग ऐड हो जाएं। उसमें बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका कि एप्लीकेशन रद्द हो गया है और मेन कारण है कि अभी देखिए बहुत सारे स्टेट का भी शो भी नहीं कर रहा है Application Status, इसीलिए नहीं तो अभी आपको पता चलेगा कि लाखों लाख कैंडिडेट का आवेदन रद्द हुआ है। तो अभी सब स्टूडेंट जिसका पता नहीं चला है सब अभी ज़्यादा खुश होने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब अभी हम जो बोलने जा रहे हैं मेन बात वो सुनिए। आपका आवेदन अगर रद्द हुआ है और फोटो के डेट के कारण रद्द हुआ है, ठीक है, तो एसएससी बाबू क्लियर लिख दी है कि आपका कुछ नहीं हो सकता है, आपको एग्जाम में बैठने का मौका नहीं देंगे। इससे अच्छा अब कैसे लिखेगी एसएससी बताइए। आपको इलाहाबाद का दीवार पे साटा हुआ फोटो आपको दिखा रहे हैं, वहाँ जो स्टूडेंट गया वो भेजा है फोटो खींच करके। इससे अब आपको साफ सुथरा कोई दिखा सकता है क्या पूरा यूट्यूब में? जाकर के पूछिए पहले, समझे। इसलिए हम फालतू में वीडियो नहीं बनाते हैं, कुछ ज़रूरी बात होता है तो ही बनाते हैं, नहीं तो हमको यूट्यूब पर काहे उछलेंगे, हमको देंगे, ठीक है। डायरेक्ट इसमें एसएससी बोल दी है इस प्रकार से कि हम उनको बैठने का अनुमति नहीं देंगे किसी भी परिस्थिति में, कितना भी अनुरोध कर ले। तो अब आप क्या कर सकते हैं बताइए। ये डायरेक्ट नोटिस जारी हो चुका है और एसएससी का रिप्लाई देखिएगा, एसएससी का रिप्लाई। और सुनिए, आज जो जो ईमेल भेजे हैं, जिसको जिसको हम बताए थे ईमेल भेजने के लिए, जो जो भेजे हैं, अभी तुरंत घबराइए मत कि सर मेरा रिप्लाई नहीं आया है। रिप्लाई आना जरूरी है, आएगा भी रिप्लाई, ठीक है। ऐसा कुछ विशेष बात नहीं है कि रिप्लाई नहीं आएगा, सबका रिप्लाई आया है। जितना जितना स्टूडेंट से हम ईमेल भेजवाए थे कल, सबका रिप्लाई आज आया है दोपहर में। आप लोग आज भेजे हैं तो कल जरूर आएगा। मतलब खुलकर अगर हम ये बात करेंगे, देखिए अगर आपका डेट ऑफ फोटो के कारण से अगर रिजेक्ट नहीं हुआ है आपका एप्लीकेशन, ठीक है, और कोई रीजन रहा हो तो आप क्या करें, एसएससी को साधारण सा ईमेल भेजें, उसमें आप अपना जो है registration number, date of birth, अपना नाम, पिता का नाम, आपका पहला एग्जाम सिटी और रीजन, जो रीजन था आपका, रीजन मतलब क्या, रीजन नहीं रीजन कारण, जो जिस कारण से आपका एक्सेप्ट या रिजेक्ट किया गया, ठीक है, रिजेक्ट जिस कारण से किया गया वो रिजेक्ट, रिजेक्ट का मतलब रीजन देना है। तो आप लोग उसको भेज दें कि सर ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। और हम तो यही बोलना चाहते हैं कि अगर आप लोग का फोटो के कारण से भी हुआ है फिर भी आप लोग एसएससी को ईमेल जरूर करें, और सबसे हम करवाए हैं मॉर्निंग में, इसीलिए हम सबको बोल रहे हैं, ठीक है। तो आप बोलिएगा सर आपका फाइनल डिसीजन क्या है? फाइनल डिसीजन मेरा नहीं सर, सबका। हम आपको अपने मन से क्या बोलें, एसएससी खुद भेज रही है अपना रिप्लाई, आप लोग भी दीजिए ना जी, आपको रिप्लाई खुद मिलेगा एसएससी के द्वारा। आप वीडियो देखिए डिस्क्रिप्शन में जो है कैसे ईमेल भेजना है। एसएससी ने खुद बताया है कि फोटो के ऊपर जिसका डेट नहीं है उस स्टूडेंट को हम निरस्त कर रहे हैं, उसको परीक्षा में बैठने नहीं देंगे। और अगर दूसरे कारण से आपका आवेदन रद्द हुआ है तो आप हमको ईमेल कीजिए, हम विचार करेंगे। बस बात यही है। फिर हमको समय मिलेगा तो आप लोग से बात करेंगे, नहीं मिलेगा तो नहीं करेंगे। हम क्या बताएं, यूट्यूब पर बहुत सारा चुतिया भरा पड़ा हुआ, जाइए मिलिए उन लोगों से, देखिए क्या होता है। लेकिन हम आप लोग के लिए मेहनत ज़रूर करेंगे और ऐसा मत सोचिएगा आपको हम बीच में छोड़ दिए, ठीक है। हम जहाँ तक हो रहा है जानकारी ले रहे हैं। आज भी कॉल हुआ है सब कुछ के माध्यम से जानकारी, और कुछ विशेष था लेकिन वीडियो में बोलते बोलते बहुत लंबा समय हो गया, कुछ और बात बताना था जो नहीं बता पाए, ठीक है। हमारे इधर नेटवर्क का प्रॉब्लम है, वीडियो नहीं बन पाता है, अपलोड नहीं हो पाता है, लेकिन हम आपसे बात करेंगे, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।